पिछले कुछ वर्षों में apple cider vinegar बहुत ही लोकप्रिय हुआ है। apple cider vinegar में मौजूद पोषक तत्व और उसके फायदों की वजह से apple cider vinegar इतना लोकप्रिय हुआ है। आज के वीडियो में मैं आपको apple cider vinegar के बारे में 5 चीजें बताऊंगा। नंबर 1, apple cider vinegar क्या है। नंबर 2, apple cider vinegar का उपयोग कब करें। नंबर 3, उपयोग कैसे करें। नंबर 4, उसके फायदे क्या है और नंबर 5, उसके नुकसान क्या है। सबसे पहले बात करते हैं apple cider vinegar क्या है। एप्पल जूस को फर्मेंटेड करके जो सिरका तैयार होता है उसे apple cider vinegar कहते हैं। एप्पल जूस में ईस्ट को मिलाकर जो फ्रूट शर्करा होती है, जो फ्रूट शुगर होती है, उसे अल्कोहल में तब्दील किया जाता है और जो अल्कोहल है उसमें बैक्टीरियाज मिलाकर उसे एसिटिक एसिड में तब्दील किया जाता है। apple cider vinegar का जो खट्टा स्वाद है और अनोखी महक है वो एसिटिक एसिड और मेलिक एसिड के आभारी है। मार्केट में जो भी apple cider vinegar मौजूद है उसमें से बैक्टीरियाज निकाल दिए जाते हैं ताकि वह लंबे समय के लिए चल सके। ऐसा करने के लिए apple cider vinegar को फिल्टर किया जाता है, उसको पेस्चराइज किया जाता है। इस प्रक्रिया से बने हुए apple cider vinegar की ताकत जो ओरिजिनल apple cider vinegar है उतनी नहीं होती है। अब बात करते हैं apple cider vinegar को कब पिया जाए और कैसे पिया जाए। देखिए, ऐसा कोई थंब रूल नहीं है कि apple cider vinegar को दिन में एक बार पिए, दिन में 2 बार पिए, दिन में 3 बार पिए। ज्यादातर लोग apple cider vinegar को दिन में 2 बार पीते हैं। एक जब वो सुबह उठते हैं तब खाली पेट और दूसरा सोने के 1 घंटे से पहले। apple cider vinegar को आप दिन में 3 बार भी पी सकते हो। आपको एक खास बात का ध्यान रखना है कि apple cider vinegar की मात्रा आपको मर्यादित करनी है। आपको बिना सोचे समझे या ज्यादा apple cider vinegar नहीं पीना है, उससे आपको नुकसान भी हो सकते हैं। apple cider vinegar को आप पानी के साथ, शहद के साथ और जो फल होते हैं उसके रस के साथ पी सकते हो। सही तरीका है कि apple cider vinegar की 1 चम्मच यानी कि 10 ml को आप 200 ml यानी कि 1 गिलास पानी में, 1 गिलास गुनगुने पानी में मिक्स करके पिए। apple cider vinegar की असर डायरेक्ट आपके दांतों पर होती है, तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप apple cider vinegar का मिश्रण पिए तो उसको अपने दांतों से दूर रखें, मतलब दांतों से उसका संपर्क नहीं होना चाहिए। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको स्ट्रो की मदद से apple cider vinegar पीना है। स्ट्रो को अपने दांतों के पीछे ले जाना है और धीरे धीरे करके आपको apple cider vinegar का मिश्रण पीना है। आपको एक ही साथ apple cider vinegar का मिश्रण नहीं पी जाना है। अब बात करते हैं apple cider vinegar के कुछ फायदों के बारे में। नंबर 1 है रक्त शर्करा यानी कि ब्लड ग्लूकोज लेवल को कंट्रोल में लाने के लिए, उसको कम करने के लिए। apple cider vinegar में मौजूद एसिटिक एसिड मंद पाचन में सहायक होता है, जिससे क्या होता है कि जो रक्त नलिकाएं होती है उसमें ब्लड ग्लूकोज का लेवल कम हो जाता है। अगर आपको टाइप 2 डायबिटीज है, आप टाइप 2 डायबिटीज के मरीज हो तो आपको apple cider vinegar का सेवन करना चाहिए, लेकिन सेवन करने से पहले आपको अपने एंडोक्राइनोलॉजिस्ट या अपने फैमिली फिजिशियन से बात करनी जरूरी हो जाती है।
नंबर 2 है खराब कोलेस्ट्रॉल को दूर करने के लिए। apple cider vinegar में मौजूद पेक्टिन नामक तत्व आपके शरीर में से खराब कोलेस्ट्रॉल को दूर करता है। कई लोगों को पेक्टिन की एलर्जी भी होती है, तो अगर आपको एलर्जी है तो आपको apple cider vinegar नहीं पीना है। नंबर 3 है मुहासे दूर करने के लिए। apple cider vinegar की कुछ बूंदों को रुई की मदद से आपको चेहरे पर लगाना है, जिससे क्या होता है कि चेहरे पर से इंप्योरिटीज दूर होती है और मुहासे कम हो जाते हैं। apple cider vinegar के त्वचा पर डायरेक्ट उपयोग करने से पहले आपको डर्मेटोलॉजिस्ट से सलाह लेनी है। नंबर 4 है मोटापा दूर करने के लिए। apple cider vinegar में मौजूद एसिटिक एसिड आपका मोटापा दूर करता है, आपकी चर्बी, खास करके आपकी जो पेट की चर्बी है उसे दूर करता है। अगर आप मोटापे से परेशान हो तो रात को सोने से पहले आपको एक गिलास गुनगुने पानी में 2 चम्मच apple cider vinegar मिलाकर पीना है, उसके साथ आप शहद भी ले सकते हो। नंबर 5 है पाचन क्रिया को अच्छी करने के लिए। apple cider vinegar में मौजूद एसिटिक एसिड मंद पाचन में सहायक होता है, जिससे आपकी पाचन क्रिया अच्छी होती है, तो जो भी खुराक आप खाते हो उसका अच्छी तरह से पाचन हो जाता है। खुराक का अच्छी तरह से पाचन होने से आपको एसिडिटी, गैस या पेट के दर्द की समस्याएं नहीं रहती है। इसके अलावा भी apple cider vinegar के और कई सारे उपयोग है, जैसे कि apple cider vinegar के नियमित सेवन से जोड़ों का दर्द कम होता है, कैंसर जैसी असाध्य बीमारी होने का खतरा भी कम होता है, मुंह की जो बदबू है वो दूर होती है और त्वचा पर जो रेड स्पॉट्स है वो भी कम होते हैं। apple cider vinegar का अगर बालों पर उपयोग किया जाए तो डेंड्रफ कम होता है, बालों का झड़ना कम होता है और बालों का जो स्वास्थ्य है, बालों की हेल्थ है वो भी अच्छी रहती है। अब बात करते हैं कि apple cider vinegar को अगर बिना सोचे समझे लिया जाए या अधिक मात्रा में लिया जाए तो उससे क्या नुकसान हो सकते हैं। अगर आप बिना सोचे समझे या अधिक मात्रा में apple cider vinegar का उपयोग करते हो तो आपको पेट की समस्याएं हो सकती है। दांतों पर डायरेक्ट apple cider vinegar के उपयोग से आपके दांत खराब हो सकते हैं, दांत पीले हो जाते हैं और दांत के ऊपर जो एनिमल होता है उसको नुकसान होता है, तो दांत कमजोर भी होते हैं। apple cider vinegar के त्वचा पर डायरेक्ट उपयोग से आपको एलर्जी होने की संभावना भी बढ़ जाती है। apple cider vinegar के ज्यादा उपयोग से हड्डियों में मौजूद जो मिनरल डेंसिटी है, जिसे हम बोन मिनरल डेंसिटी कहते हैं, वो कम हो जाती है, जिससे हड्डियां कमजोर होती है। तो अगर आपको हड्डियों से संबंधित कोई बीमारी है, जैसे कि आर्थराइटिस है या ऑस्टियोपोरोसिस है, तो आपको कभी भी apple cider vinegar का उपयोग नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही स्वास्थ्य से जुड़े हुए वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।